नमस्कार बोरो रा आमार प्रणाम नेवेन छोटो रा भालो बासा जलपाई गुड़ी के आराज्य देवता बाबा जलपेश और ब्रामरी देवी को मैं प्रणाम करता हूँ कुछ दिन पहले ही जलपाई गुड़ी के अनेक छेत्रों में तुफान से जान माल का भारी नुक्षान हुआ है जोनों ने अपनों को खोया है उनके प्रती मैं संवेजना भ्यक्त करता हूँ मैं गायलों के जल्द ठीक होने की कामना करता हूँ भाई और बैनों आज पूरे देश में पूरे बंगाल में एक ही गुण्ज सुनाई दे रही है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार संपूर्णों बांगला बोल चे आबार एक बार एक बार जल्पाई गुडी ने भी तैक कर लिया है कि 19 अप्रिल को जैन्त रोई जी को रिकॉर्ड बोटों से जिताएंगे साथ्यों ये चुनाव सरफ एक साउसत चुनने का चुनाव नहीं है ये ससक्त भारत के लिए एक ससक्त सरकार बनाने का चुनाव है जितनी मजबूर ताकत्वर मजबूत केंद्र सरकार होगी उतना मजबूत दुनिया का भारत पर भरोसा होगा फिर उतना ही अधिक निवेश यहां आएगा फैक्टरियां लगेगी विदेशी टुरिस्ट आएंगे बीजेपी सरकार ने जी ट्वेंटी की मिटिंग नौर्थ बंगाल में इसलिए रखी थी मक्सद यही था कि एक शेत्र इंटरनेशनल टुरिजम मैच पर पहुँचे आज केंद्र सरकार यहां चावडी सडके बना रही है रेल कनेक्टिविटी बहतर कर रही है दुप गुडी जलपाई गुडी रोड एंजेपी स्टेशन को आधुनिक बनाने के लिए भी तेजी से काम चल रहा है ऐसे ही प्रयासों से नई नौकरियां नए आउसर बनेंगे हर परिवार का जीवन बहतर होगा सबको साथ लेकर सबका विश्वास जीच कर सबका विकास करना ही तो बाजपा का लक्ष है यही तो विख्षित भारत का संकल्प है इताई तो विकोशित भारतेर शंकल्प हो और इस संकल्प के लिए आज हर भारतिय पूरी शक्ति से प्रयास कर रहा है यहां जो लोग है मेरी उनसे प्रार्थना है कि मैदान छोटा पड़ गया है मैं जानता हूँ आप मुझे देख नहीं पा रहे है लेकिन आपके आशिरवाद मुझे मिल रहे है आपका प्यार मुझे मिल रहा है और यह उत्सा उमंग शायद ऐसी सभा इतना विराट द्रश्य यह तो बहुत बड़े आशिरवाद है आपके साथियों बिच्षीद भारत के सपने को पुरा करने के लिए मेरा भी हर पाल हर ख्षान देश के लिए है और इसलिए 24 by 7 मैं 2047 के लिए काम कर रहा हूं 24 by 7 और 2047 यह हम सब का संकल्प है और मेरा विश्वास है हम सब मिलकर विख्षीद भारत जुरूर बनाएंगे साथियों एंडिये सरकार के दस वर्स गरीब एस्टी एस्टी परिवार माताओ बेहनों के जीवन को आसान बनाने के रहे हैं आप याद कीजिए जिन करोडों गरीबों के पास बिजली पानी गैस कनेक्शन नहीं था उसमें बड़ी संख्या में हमारे एस्सी एस्टी परिवार थे सोचाले ना होने से हमारे एस्सी एस्टी समाच के महिलाओं को सबसे ज़्यादा परेशानी होती थी सरकार की योजनाओं में प्रस्टाचार का सबसे बड़ा नुक्सान S.C.S.T. परिवारों को उठाना पड़ता था साथियों आपने मुझे आथिरवाद दिया और मैंने हालात बदलने का संकल्प लिया हमने बंचीतों को वरियता दी 2014 में BJP सरकार बनी तो हमने एक दलीप राष्टपती देश को दिये 2019 में BJP सरकार बनी तो देश को पहली महिला आदिवासी राष्टपती मिली मुप्त राशन और मुप्त हिलाज की योजना के अधिकाउंस अला भारती SCST वरके ही परिवार है अधिकाउंस SCST परिवारों को पहली बार पक्के घर मिले पहली बार टोईलेट, बिजली, पानी और गैस का कनेक्शन मिले बीजेपी ने आदिवासी मंत्राले का बज़ेट कई गुना बढ़ाया हमने आदिवासी परिवारों को 23 लाग से अधिक पट्टे दिये हमने 400 से अधिक नए एक लव्य मॉडल स्कूर बनाए साथियों, दस वर्सों में 25 करोर देश वासी गरीबी से बहार निकले है हमारी सरकार की योजनाओं ने गरीब के जीवन को आसान बनाया है हमने गरीब का स्वाभिमान लोटाया है उसका गवरो बढ़ाया है और मोदी ने दस साल में जो विकास कार्य किया है वो तो सिर्फ ट्रेलर है ट्रेलर दस बचोर जा हो लो ओटा शुदू ट्रेलर चिलो अभी हमें देश को बहुत आगे ले जाना है हमें भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक ताकत बनाना है हमें गाउं की तीन करोड बेहनों को लगपती दीजी बनाना है हमें नमो ड्रोन दीजी योजना से बेहनों को ड्रोन पाइलोट बनाना है हमें पीएम सूर्यगर मुप्त बिजली योजना से गरीब और मध्यमबर्ग परिवारों का बिजली का बिल जीदो करना है जातियों देश के हर गरीब का ससक्तिकरान बीजेपी सरकार की प्रात्विकता है लेकिन गरीब कल्यान की मोधी की योजना उपर यहां की टीमसी सरकार ब्रेक लगा देती है केंद्र की बीजेपी सरकार ने गरीबों के पक्के घर के लिए लगबग 30,000 करोड रुपिय बेजे मोदी कहता है कि पैसा सीधे लाबार्ती के बैंक खाते में जाए लेकिन TMC कह रही है कि केंद्र का पैसा पहले उनके खाते में आए अब आप मुझे बताईए जनता के हक का पैसा मैं TMC को कैसे लूटने दू साथियों पस्चिम बंगाल की हर बहन के गर पर नल से जल आए इसके लिए केंद्र सरकार पैसा दे रही है लेकिन उत्तर बंगाल में नल से जल पहुँचाने वाली योजना का लाप ठीक से नहीं मिल पा रहा मोदी ने यहां की लाको बैनों को मुप्त गैस कनेक्शन दिया है नई पीड़ी के जो लोग अपना परिवार बसा रहे हैं उन्हें भी मैं मुप्त गैस कनेक्शन देना चाहता हूँ लेकिन प्रश्ट गरीब और S.C.S.T. विरोधी T.M.C. सरकार ये होने भी नहीं दे रही है आईश्मान भारत योजना से देश भर के करीब 30,000 अस्पतालों में 5,000,000 रुपिय तक मुप्त इलाज मिल रहा है T.M.C. की गरीब विरोधी सरकार इस योजना को भी बंगाल में ये लागू ही नहीं होने दे रही है साथ यों T.M.C. की किसान विरोधी सरकार पी-एम किसान निदी में भी रोडे अटकाती है B.J.P. सरकार किसानों को 300 रुपिय से भी कम दाम में दे रही है लेकिन यहां इसे में भी प्रस्टाचार हो रहा है किसानों को परिशान किया जा रहा है भाई और बेनों यहां के चाए बागानों की समस्या किसी जे छुपी नहीं है देश में जहां भी चाए बागान है उनमें से सबसे बुरा हाल बंगाल के चाए बागानों का है T.M.C. का छोटे से छोटा नेता भी बड़े बड़े बंगलों में रहता है लेकिन चाए बागान के मेरे परिवारों को मूल्स विदाय तक नहीं मिल रही है T.M.C. सरकार ने चाए बागानों को T.I. इंडस्ट्री को अपने हाल पर छोड़ दिया है बदहाली की वज़र से कई बागान बंद हो गए है इसलिए इस तुनाव में T.M.C. को सबक सिखाना बहुत जरूरी है सबक सिखाओगे T.M.C. को सबक सिखाओगे बराबर सबक सिखाओगे मजबूती से सबक सिखाओगे साथियों एक एक पोलिंग बूथ में इस बार T.M.C. की जमान अजबत होनी चाहिए करोगे हर पोलिंग बूथ में साथियों T.M.C. चाहती है कि उसके तोलावाजों को ब्रस्टाचारी नेताओं को आतंक का खुला लाइसंस मिले इसलिए जब केंद्र की जाच एजंसियां आती है तो T.M.C. उन पर हमले करती है और उसे करवाती है T.M.C. कानून और सम्विदान को कुचलने वाली पार्टी है आप देखिए संदेज खाली में क्या हुआ ये पूरा देज जान चुका है वहां माता और बैनों के साथ कितना बड़ा अत्याचार हुआ है ये पूरे देश ने देखा है हालात ये है कि हर मामले में यहां कौट को खुद को दखल देना पड़ता है यहां हर तरफ TMC के सिंडिकेट का राज है लोग अत्याचार सहने को मजबूर है आप मुझे बताईए क्या संदेज खाली के अपरादियों को कड़ी से कड़ी सजा होनी चाहिए कड़ी से कड़ी सजा होनी चाहिए उनकी जिन्दगी जेलों में जानी चाहिए क्या राशन गोटाला और टीचर भरती गोटाला करने वालों को सजा मिलनी चाहिए कि नहीं मैं आज बंगाल की धर्ती से गारंटी देता हूँ कि जिन लोगों ने ब्रस्चा चार करके पैसे जमा किये हैं इडी ने करीब तीन हजार करोड रुपिया उनका संपत्ती और सारी चीजे एटेज करके रखी हुई है तीन हजार करोड रुपिया मैं एड़वाइड ले रहा हूँ कि जो सिक्षक भरती में गरीब लोगों के पैसे गए सरकारी नोकरी में गरीबों के पैसे गए और जिनका पक्का मिलता है कहां इससे पैसा गया है तो जो तीन हजार करोड रुपिय इनके एटेज किये न मैं इन गरीबों को वापिस करवाऊंगा बेचारा टीचर की नोकरी के पैसा दिया मैं उसको पैसा वापिस करवाऊंगा साथियों टीमसी वामदल और कॉंग्रेस ने ये तीनों एकी चट्टे बट्टे के साथी है टीमसी वामदल कॉंग्रेस ने एक दूसरे के प्रस्टाचारियों को बचाने के लिए ये इंडी गड़बंदन बनाया है मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार मिटाओ वो कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ आमी बोले ब्रस्टाचार शोराओ और बोले ब्रस्टाचारी बचाओ यह लोग चाहें जितनी साजित कर लें मैं आपको गारंटी देता हूं चार जुन के बाद ब्रस्टा चारियों के खिलाब कारवाई और तेज होगी आप मजे बताइये इस देश वैसे ब्रस्टा चार जाना चाहिएगे नहीं जाना चाहिए ब्रस्टा चार खत्म होना चाहिए ब्रस्टा चारी जेल जाने चाहिए टीमसी का प्रस्ताचार जाना चाहिए ये मोदी की गारंटी है एटा मोदी गारंटी साथ्यों ये बंगाल की धर्ती महान सपूत डॉक्टर शामा प्रसाद मुखर जी की धर्ती है जहां हुए बलिदान मुखर जी वो कश्मीर हमारा है इस संकल्प के साथ हम भाजपा के कायर करता हूं कि हने एक पीडियां आगे बढ़ी डॉक्टर मुखर जी ना होते तो कॉंग्रेस की सरकार अलगाव वाज़ियों के सामने कपका सरंडर कर चुकी होती ऐसी कॉंग्रेस ने देश को आटिकल 370 जैसा नासूर दिया था आज अब भाजपा की मजबूत सरकार ने आटिकल 370 की दिवार को हटा दिया तो कॉंग्रेस को दर्द हो रहा है चिल्ला रहे हैं आशू बहा रहे हैं का कंग्रेस रच्ट ने कहाँ है कि मोदी देश के दूसरे राज्यों में कश्विर की बात क्यों करता है का कश्विर शास क्डेस के से क्या लेना देना कंग्रेस के लिए के कश्मीर कुछ नई और उनका तो यही रहा है कच्चती भी उनके लिए कुछ नहीं कश्वीर भी उनके लिए कुछ नहीं लेकिन 140 करोर देश वाद्चियों के लिए कश्वीर मा भारती का मस्तक सबार है कश्वीर हमारत बस्तक है नहीं है कश्वीर भारत का गव्रव है के नहीं है और इस कश्वीर के लिए देश के हर राज के वीर जवानों ने शहादत मोल ली है अपना जीवन सबर्पित किया है हमारे डॉक्टर समा प्रदान मुखर जी बंगेल में जन्द में थे बंगाली थे लेकिन कश्मीर के लिए कश्मीर की धर्ती पर जा करके अपनी जिन्द की दाउं पर लगा दी और वो हमारे बीच नहीं रहे कश्मीर के खातिर उन्होंने अपना प्राण त्याग दिया इसी कश्मीर में शांती स्थापित करने के लिए कितनी ही माताओं ने अपने बेटों को खोया है और कॉंग्रेस कहती है कि कश्मीर से बाकी देश का क्या लेना देना कॉंग्रेस के इस बयान से उसकी विभाजनकारी सोच फीर एक बार सामने आई है साथियों दस साल बीजेपी सरकार ने जो कहा वो पूरा करके दिखाया हमारे पास दस साल की उपलब्दियों का रिपोर्ट कार है यही वजय है कि कि इंडी गडबंदन वाले मोदी की गारंटी से ही डरने लगे हैं यह अब कहने हैं लगे हैं कि मोदी को गारंटी देने से मना करो जूट और दोखे पर्टी की इंडी गडबंदन के पास तो ना नीती है ना कोई सिद्दान यह क्या गारंटी देंगे यह मोदी है जो गारंटी देता है और वो है जो गाली देते हैं साथियों आपको 19 अप्रिल को नीडर होकर अपने बूद पर कमल चाप पर बूट डालना है आपने बाय पादिनना पद्दो भूले भोड दिवेन और आप मेरा एक काम और भी करना गर गर जाना और हर गर में कहना कि मोदी जी आये थे और मोदी जी ने आपको प्रणाम भेजा है कह देंगे गर गर बता देंगे मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद